हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर यू में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं St. Xavier's College Ranchi के इंटरमीडिएट सेक्शन के बारे में, क्योंकि आप में से कई स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि सेशन 2024 से 26 के लिए जो एडमिशन होने वाला है उसका फॉर्म फिलअप का लास्ट डेट कब तक रहेगा, इसके अलावा एंट्रेंस टेस्ट कब होगा और उसका एडमिट कार्ड कब आएगा। इसके अलावा दोस्तों यह भी पूछा गया था कि एंट्रेंस टेस्ट के लिए सिलेबस क्या रहेगा और एग्ज़ाम पैटर्न कैसा रहने वाला है। तो ये सभी क्वेश्चन आप में से ही आए हुए हैं, तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल होने वाला है। तो आपसे रिक्वेस्ट है एटलीस्ट एक बार इस वीडियो को ज़रूर देख लेना और सभी चीज़ें समझ लेना, ठीक है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और St. Xavier's College Ranchi के इंटरमीडिएट सेक्शन से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन पाना चाहते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो चलिए अब बिना आपका टाइम वेस्ट किए अब हम यहाँ पर बात करते हैं आज का जो हमारा टॉपिक है उसके बारे में, ठीक है। तो चलिए अब सबसे पहले देख लेते हैं सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि सेशन 2024 से 26 के लिए अभी सिलेबस नहीं आया हुआ है, ठीक है। जो भी अभी मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न वो पिछले साल का, लेकिन मैं इतना श्योर हूँ कि सिलेबस में कुछ भी बदलाव नहीं आएगा, ठीक है। हो सके एग्ज़ाम पैटर्न में कुछ थोड़ा बहुत बदलाव आए, लेकिन सिलेबस में यहाँ पर कुछ भी बदलाव नहीं आने वाला है। तो यहाँ पर चलिए देख लेते हैं सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न। यहाँ पे एंट्रेंस टेस्ट के लिए जो भी सिलेबस है वो आपका क्लास टेंथ लेवल का रहेगा। अगर देखा जाए कि कौन से स्ट्रीम में कौन कौन से सब्जेक्ट हैं और कितने क्वेश्चंस रहेंगे, कितने मार्क्स के रहेंगे और कितने समय दिए जाएंगे आपको एंट्रेंस टेस्ट के लिए, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं आर्ट्स के बारे में, ठीक है। तो आर्ट्स में टोटल चार सब्जेक्ट है, इंग्लिश, हिंदी, सोशल साइंस और जीके, ठीक है। टोटल क्वेश्चन यहाँ पर चालीस रहेंगे, चालीस एम सी क्यूज। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना भूल गया हूँ कि पहले एग्ज़ाम जो लिया जाता था एंट्रेंस टेस्ट वो ओ एम आर सीट में लिया जाता था, लेकिन कोरोना पेंडेमिक के बाद से आपको कॉलेज तो बुलाया जाता है, लेकिन आपके साथ आपको लाने के लिए कहा जाता है एक स्मार्टफोन, ठीक है। स्मार्टफोन में आपको एक लिंक दिया जाता है, जिस लिंक के द्वारा आप एक वेबसाइट में लॉगिन कर सकते हैं और उसी वेबसाइट में सारे क्वेश्चंस दिखेंगे और उसमें से आपको सेलेक्ट करना है और सबमिट करना है, ठीक है। उसके बाद बात किया जाए यहाँ पर अगर टोटल मार्क्स का, तो 160 मार्क्स का यहाँ पर एग्ज़ाम जो है होने वाला है, ठीक है। 40 क्वेश्चंस रहेंगे और 160 मार्क्स का होगा, तो एक क्वेश्चन यहाँ पर चार मार्क्स का रहेगा, ठीक है। इसके अलावा नेगेटिव मार्क्स भी होता है, तो वो भी आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर ड्यूरेशन का, तो ड्यूरेशन आपको 40 मिनट दिया जाएगा, ठीक है। मतलब कि एक क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पर एक मिनट दिया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद कॉमर्स के लिए यहाँ पर इंग्लिश, मैथ, सोशल साइंस और जीके की प्रिपरेशन करनी होगी, यहाँ पर भी चालीस एम सी क्यू और उसके बाद टोटल मार्क्स वही एक सौ साठ होगा और ड्यूरेशन जो होगा वही चालीस मिनट होगा, ठीक है।
मतलब यह है कि सभी का यहाँ पर एग्जाम पैटर्न सेम होने वाला है, ठीक है। बस यहाँ पर सिलेबस में सब्जेक्ट अलग अलग है। यहाँ पर टोटल जो क्वेश्चंस होंगे सभी में चालीस क्वेश्चंस होंगे और सभी में एक सौ साठ मार्क्स के आपका यहाँ पर एग्ज़ाम होगा और यहाँ पर आपको टाइम दिया जाएगा चालीस मिनट का, ठीक है। तो इस तरह का आपका एग्ज़ाम पैटर्न रहने वाला है। और यहाँ पर जो है सिलेबस, तो सिलेबस में कौन कौन से यहाँ पर सब्जेक्ट हैं वो मैंने आपको आर्ट्स और कॉमर्स का बता दिया। यहाँ पर अब बात करते हैं साइंस का, तो साइंस में इंग्लिश, मैथ और साइंस में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री रहेगा और उसके अलावा यहाँ पर जीके रहेगा, ठीक है। इन्हीं में से आपका यहाँ पर क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आप इन्हीं का प्रिपरेशन करें। उसके बाद है यहाँ पर साइंस में अगर बायो ले रहे हैं तो आपको तैयारी करनी होगी यहाँ पर इंग्लिश, साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की और जीके की, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। और इन सभी सब्जेक्ट के लिए आपको अगर स्टडी मटेरियल नहीं मिल पा रहे तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारे चैनल पे सभी सब्जेक्ट का एमसीक्यू टाइप्स के क्वेश्चन आंसर के वीडियो आने वाले हैं, ठीक है। तो आई होप ये जो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न था वो आपका क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। तो आपका क्वेश्चन था कि सेशन दो हज़ार चौबीस से छब्बीस के लिए एडमिशन हो रहे हैं और उसका फॉर्म फिलअप भी हो रहे हैं, तो उसका लास्ट डेट कब तक रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप सभी को बता दूँ कि अभी केवल जैक का ही रिजल्ट आया है, ठीक है। यहाँ पर सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड्स का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। तो जब तक इनके रिजल्ट नहीं आ जाते तब तक यहाँ पर कॉलेज बिल्कुल भी बताने वाला नहीं है कि कब तक यहाँ पर आपका लास्ट डेट रहेगा। तो अभी जिनका यहाँ पर रिजल्ट आ चुका है, बिंदास आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कीजिए और फॉर्म फिलअप कीजिए। जिनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, जैसे कि सीबीएसई और आईसीएसई के, तो ये रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करें और बाकी का चीज़ें जो है आप छोड़ दें अभी। तो यहाँ पर आपका क्लियर हो गया होगा कि जब तक यहाँ पर सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के रिजल्ट नहीं आते तब तक यहाँ पर आपका जो भी फॉर्म अप्लाई हो रहा है उसका लास्ट डेट नहीं बताया जाएगा। तो उसके बाद आपका क्वेश्चन था कि एंट्रेंस टेस्ट कब होगा और उसका एडमिट कार्ड कब आएगा, ठीक है। तो सेंट जेवियर कॉलेज जनरली जून में एंट्रेंस टेस्ट लेता है, लेकिन उम्मीद है इस बार जैक बोर्ड के रिजल्ट के आने के बाद सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड के रिजल्ट भी जल्दी आ जाएंगे। तो मई के लास्ट वीक में या फिर जून के फर्स्ट वीक के आसपास यहाँ पर आपका एंट्रेंस टेस्ट लिया जा सकता है, ठीक है। और जब यहाँ पर शेड्यूल आ जाता है एंट्रेंस टेस्ट के लिए, मतलब कि दो चार दिन पहले, उसी समय आपका एडमिट कार्ड भी आ जाता है। और ये सभी अपडेट्स आते ही मैं आप सभी को इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आई होप ये सभी क्वेश्चंस जो है आपका क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे मैंने जो कुछ भी बताया इसके अलावा भी कुछ डाउट्स है, कुछ क्वेश्चंस है तो जरूर कमेंट करके पूछें, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।